हेलो गाइस, मैं आपकी गार्डनर दोस्त कल्पना। दोस्तों, जब भी हम नर्सरी से पौधा लाते हैं तो कई पौधों में आपको इस तरह से लाल मिट्टी देखने को मिल जाती होगी। और ये लाल मिट्टी जो है, जो बाहर से पौधे आते हैं उनमें आती है महाराष्ट्र तरफ से, बेंगलोर या पूना से जो पौधे आते हैं, तो इस तरह की मिट्टी होती है, क्ले मिट्टी बोलते हैं। और जब ये मिट्टी गीली होती है तो आपको बिल्कुल
छूने पे एकदम चिकनी सी लगेगी और ये देखिए सूखने के बाद कितनी सख्त हो जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं, पौधे से मिट्टी निकाल देते हैं और इस मिट्टी को फेंक देते हैं। इस मिट्टी को कभी नहीं फेंकें, ये मिट्टी में बहुत ही अच्छा आयरन की मात्रा बहुत अच्छी होती है। आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम तीनों चीज़ें इसमें बहुत अच्छी मात्रा में होती हैं।
इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, कार्बनिक पोषक तत्व बहुत ही कम मात्रा में होते हैं। और इस समय पे मैं आपको एक प्लांट दिखा रही हूँ गुलाब का, और आप देख सकते हैं इसकी मिट्टी कितनी चिकनी है। जब भी आप इसको ऐसे हाथ में लेके मसलेंगे तो ये चिपकती है हाथों में, तो इसे क्ले मिट्टी कहते हैं दोस्तों। तो अगर आपके पास इस तरह की मिट्टी आप इसको फेंक देते हैं तो उसको फेंकें नहीं, इसको आप यूज कर सकते हैं।
इसको उपयोगी और उपजाऊ मिट्टी बनाने के लिए हमें करना क्या है दोस्तों, इसमें क्या-क्या मिक्स करना है चलिए मैं आपको बताती हूँ। और ये एक बहुत ही अच्छी एक बेल्डन मिट्टी आपकी तैयार हो जाएगी, जिसमें आप किसी भी तरह के प्लांट लगा सकते हैं। मिट्टी देख सकते हैं कितनी सख्त है। तो इस मिट्टी को सबसे पहले हम लोग अच्छी तरह से एक चूरा बना लेते हैं, महीन कर लेते हैं। इस मिट्टी में पानी सोखने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे आपने एक बार पानी डाला तो कई दिनों तक इसमें नमी बनी रहती है। तो जो हमारे बाहर से प्लांट आते हैं और चार से पाँच दिन लग जाते हैं आने में, इसलिए इस मिट्टी का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, ये देखिए मैंने अपने जो मिट्टी है उसका एक अच्छा सा चूरा बना लिया है, महीन कर लिया है इसको, और बिल्कुल पाउडर फॉर्म में ये तैयार हो चुकी है और लग भी नहीं रही है दोस्तों कि ये क्ले मिट्टी है रेड कलर की। और अब मैं इसमें मिक्स करूँगी बालू। बालू मिलाना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, बराबर की मात्रा में आप इसमें बालू मिलाइए, क्योंकि बेल्डन मिट्टी तैयार करनी है तो हम बालू ज़रूर मिलाएं। अब मैंने इसमें ली है कोकोपीट। कोकोपीट मैंने मिक्स किया है सेवेंटी परसेंट दोस्तों, और मैंने ली है इसमें गार्डन सॉइल। मेरे गार्डन सॉइल में पहले से कंपोस्ट मिक्स है तो मैंने थोड़ी सी कंपोस्ट भी कम ली है। लेकिन ध्यान रखें, जब भी आप क्ले मिट्टी तैयार करें तो आपको चारों चीज़ें बराबर की लेनी है, क्ले मिट्टी, बालू, गार्डन सॉइल और कंपोस्ट। इनकी मात्रा आप बराबर रखें, तभी आपकी एक उपजाऊ मिट्टी तैयार होगी दोस्तों। मेरी मिट्टी में पहले से ही कंपोस्ट मिक्स थी तो मैंने सेवेंटी परसेंट ही कंपोस्ट ली है, तो आप बराबर की मात्रा लें। अब मैं इसमें मिक्स करने जा रही हूँ दोस्तों नीम खली। आपके पास अगर है तो आप इसमें फोर्टी परसेंट नीम खली मिला दें। अगर आपके पास नीम खली नहीं है तो ये सबसे सस्ता और सरल उपाय है। पत्तियों को आप तोड़िए और उनको सुखा लीजिए धूप में और उनका चूरा बना लीजिए। पत्तियां मिट्टी में मिक्स करने का एक सबसे अच्छा फ़ायदा होता है कि मिट्टी में किसी तरह की फंगस नहीं लगती है और इसको मिक्स करते हैं तो मिट्टी भी हमारी पोरस बनती है दोस्तों, और ये धीरे-धीरे ये पत्तियां मिट्टी में डिकम्पोस्ट हो जाती हैं तो ये खाद का भी काम करती हैं। तो इसके कितने सारे फ़ायदे होते हैं, मिट्टी में कीड़े भी नहीं होते हैं। तो आप इस तरह से।
इन पत्तियों को सुखाकर और इस तरह से पीस कर आप इनको स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। जब भी आप पॉटिंग सॉइल बनाएं तो उसमें इसको मिक्स कर दें नीम खली की जगह। तो दोस्तों अब मिट्टी को हम मिक्स कर लेते हैं। चारों चीज़ें आपको बराबर की मात्रा में मिक्स करनी है। कोकोपीट आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, वो पौधे के अकॉर्डिंग होती है कि हमारा प्लांट किस तरह का है। तो ये देखिए मैंने सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं और नीम खली की जगह मैं नीम की पत्तियों का यूज कर रही हूँ। तो उसको अच्छे से महीन करके डालें, क्रैश करके डालें ताकि बहुत जल्दी वो डिकम्पोस्ट हो जाए। तो ये मैंने क्रैश कर लिया है और ये देखिए मैंने मिक्स कर दी हैं। तो इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपके पास नीम खली नहीं है और नीम की पत्तियां भी नहीं हैं तो आप इसमें कोई भी फंगिसाइड भी मिला सकते हैं। और इस तरह से जब भी आप नर्सरी से प्लांट लेकर आए, वो लाल मिट्टी हो तो उसको आप फेंके नहीं, उसको स्टोर करते जाइए दोस्तों। ये अम्लीय मिट्टी होती है, लाल मिट्टी में आयरन की और पोटेशियम की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है। तो आप इसको एक उपजाऊ मिट्टी तैयार कर सकते हैं, बना सकते हैं इस तरह से, और इसमें कोई भी आप पौधा लगा सकते हैं।
शहरों में तो ज़्यादातर मिट्टी हम लोगों को नर्सरी वाले से पैसों में ही ख़रीदनी पड़ती है। तो इस तरह से मिट्टी को हम वेस्ट ना करें और उसको एक उपजाऊ और उपयोगी मिट्टी बनाएं। तो दोस्तों चलिए एक पौधा भी लगा के दिखा देते हैं। ये मैंने कुछ एक गमला लिया हुआ है जिसमें मैं नारियल के रेसे डाल रही हूँ। ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनाने के लिए इनके होल को कवर कर रही हूँ। मैं टिकरी बहुत कम यूज करती हूँ, इसी तरह से ये डालती हूँ नारियल के छिलके। ये पाँच से छः महीने में डिकम्पोस्ट भी हो जाते हैं और हमारा ड्रेनेज सिस्टम भी बहुत अच्छा बनता है इससे। चलिए जो हमने उपजाऊ मिट्टी तैयार की है इसको हम गमले में भर लेते हैं और लगाते हैं एक पौधा। दोस्तों इस तरह से जब भी आप नर्सरी से पौधा लाएं और लाल मिट्टी हो तो उसको आप इकट्ठा करते जाएं, उसको फेंकें नहीं। और इसके बाद में आप उसको इस तरह से कुछ चीज़ें मिक्स करके एक उपजाऊ मिट्टी तैयार कर सकते हैं।
लाल मिट्टी जो होती है एक अम्लीय मिट्टी होती है जिसमें पानी सोखने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा होती है दोस्तों, लेकिन इसमें आयरन की और पोटेशियम की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है जिससे पौधे हरे भरे रहते हैं। कुछ पोषक तत्वों की कमी होती है तो उसके लिए आप कोई भी कंपोस्ट उसमें यूज कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप अपनी मिट्टी को एक उपजाऊ मिट्टी बनाइए और उसमें पौधे लगाइए। कैसा लगा दोस्तों वीडियो? वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें दोस्तों, लाइक करें और शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में।